Hello Dosto, मैं हूं विपिन, आप सबका फिर से एक नए वीडियो पर स्वागत है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को यह बताने वाला हूं कि कैसे आप लोग UP scholarship का स्टेटस चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों, UP scholarship का अभी तक स्टेटस शो नहीं हो रहा था, लेकिन कल रात से ये स्टेटस शो होने लगा है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप लोगों को यही बताने वाला हूं कि आप लोग UP scholarship का स्टेटस कैसे चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो पर लास्ट तक बने रहिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, ताकि आगे से कोई भी वीडियो अपलोड हो तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आप लोग को जाए। तो दोस्तों, चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, UP scholarship का स्टेटस चेक करने के लिए सबसे पहले आप लोग यहाँ पर अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन करेंगे। क्रोम ब्राउज़र ओपन करने के बाद यहाँ पर आप सर्च करेंगे सरकारी जॉब फाइंड डॉट कॉम। मैं इस वेबसाइट का लिंक अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, डायरेक्ट आप लोग वहाँ से भी क्लिक करके आप अपने scholarship का स्टेटस चेक कर सकते हैं। चलिए मैं यहाँ पर सरकारी जॉब फाइंड डॉट कॉम लिख देता हूँ। इतना लिखने के बाद यहाँ पर जो फर्स्ट ऑप्शन लिख कर आएगा सरकारी job find dot com, simply आप इस पर क्लिक कर देंगे। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों, आप लोग के सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन होकर आएगा। तो आप लोग को यहाँ पर दिखेगा फर्स्ट नंबर पर UP scholarship status 2021 और 22 का ऑप्शन, तो सिंपली आप इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों, यहाँ पर देखिए आप लोग जिस भी क्लास में है सिंपली आप उसको सिलेक्ट कर लेंगे। चलिए मैं यहाँ पर चेक करने वाला हूँ post matric other than intermediate का। दोस्तों, अगर आप लोग क्लास नाइन्थ और टेंथ का चेक करना चाहते हैं तो यहाँ पर देखिए, अगर आप लोग फ्रेश है तो यहाँ पर दो सर्वर दिया, इस पर क्लिक कर सकते हैं। अगर आप लोग रेनुअल है तो यहाँ रेनुअल का दो सर्वर है, आप इस पर क्लिक कर सकते हैं। अगर आप लोग ग्यारहवीं और बारहवीं में तो यहाँ पर देखिए post matric other than intermediate, अगर आप लोग फ्रेश तो यहाँ पर दो सर्वर यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं। अगर आप लोग रेनुअल हैं तो यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए मैं चेक करने वाला हूँ post matric other than intermediate का। यहाँ पर देखिए दो सर्वर फ्रेश का है और दो सर्वर रेनुअल का है, तो मैं यहाँ पर रेनुअल का चेक करने वाला हूँ। चलिए मैं यहाँ पर रेनुअल पर क्लिक कर देता हूँ। रेनुअल पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए दोस्तों, आप लोग को फिल करना है, यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर फिल करना है, डेट ऑफ बर्थ फिल करना है यहाँ पर, और यहाँ पर आपका पासवर्ड और यहाँ पर कैप्चा फिल करने के बाद यहाँ पर सबमिट पर क्लिक कर देना है। चलिए मैं आप लोग को भर के और सबमिट करके आगे का प्रोसेस दिखा देता हूँ। दोस्तों, सबमिट करने के बाद आपके सामने देखिए यहाँ पर कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन होकर आएगा। तो आप लोग को यहाँ पर दिख जाएगा आवेदन पत्र की स्थिति जानने के लिए यहाँ क्लिक कर तो सिंपली आप इस पर क्लिक कर देंगे। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए कर आ जाएगा। यहाँ पर देखिए आप लोग अपना स्टेटस चेक कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो गया है, फाइनल सबमिशन भी कंप्लीट हो गया इतनी तारीख को, और status of institution level forward हो चुका है इतनी तारीख को। यहाँ पर देखिए अकाउंट, यहाँ पर देखिए account verification status verified by bank हो चुका है। यहाँ पर verification by district welfare officer, यहाँ पर सब कुछ मेरा वेरीफाई हो चुका है, यानी कि मेरा यहाँ पर सब कुछ कंप्लीट हो गया है। बस देर है सिर्फ scholarship आने की। तो दोस्तों ऐसे ही आप लोग अपना UP scholarship का स्टेटस चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो हमारे चैनल Technical Vs Vipin को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, ताकि आगे से कोई भी वीडियो अपलोड हो तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आप लोग को जाए। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं कल किसी और एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।